एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे इस चैनल AJ Vocabs में, जहां आपको मिल रही हैं थ्री वोकैब्स डेली। जी हाँ फ्रेंड्स, हमारा पर्पस है आपको तीन वोकैब डेली देने का, जिससे आप अपनी कम्युनिकेशन को अट्रैक्टिव कर सकें। मैंने आपको हर वीडियो में बताया है कि इन वोकैब को कैसे यूज करना है, इन वोकैब को कैसे याद रखना है। आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप मेरी टेक्निक से अगर इन्हें यूज करते हैं तो आपको ये हमेशा के लिए याद होंगी। फ्रेंड्स, इनको करना कुछ भी नहीं है। जब भी मैं ये तीन वोकैब बताता हूँ, इसके लास्ट में मैं एक सेंटेंस कनेक्ट करता हूँ। अगर मैं सेंटेंस कनेक्ट नहीं भी करता हूँ किसी दिन, लेकिन आपको ये तीनों वोकैब को जोड़कर, इन तीनों वोकैब को ऐड करके, इन तीनों वोकैब की हेल्प से एक सेंटेंस क्रिएट करना है। मैं तो यहाँ जो करता हूँ सेंटेंस क्रिएट वो तो ठीक है, कभी कभी नहीं भी करता हूँ, लेकिन आपको इन तीन वोकैब को समझ के इन तीन वोकैब से एक सेंटेंस बनाना है हिंदी में या जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो, और उस सेंटेंस को बनाते हुए उन तीन सेंटेंस में इन तीनों वोकैब को ऐड करिए, इन तीनों वोकैब को इंग्लिश में बोलिए। मीन्स हाफना सुनसान जगह और बहुत बड़ा कोई विशाल चीज हो, बहुत बड़ी चीज हो, इन तीनों को मिला के एक सेंटेंस आपने बनाया। फिर जहां जहां पर ये वर्ड्स आ रहे हैं हिंदी के, वहां पर ये इंग्लिश वर्ड ले आइए। और मान लीजिए और भी कोई वर्ड आ रहा है आपके सेंटेंस में जिसकी इंग्लिश आपको पता है, तो वो भी वोकैब इंग्लिश में लेकर आइए। हो सकता है कोई ऐसा वर्ड आ रहा हो जो हम पहले के वीडियोस में सीख चुके हैं, तो उसमें वो वोकैब लेकर आइए। तो इससे होगा क्या कि आपकी जो वोकैब्स होंगी वो ज्यादा से ज्यादा इंग्लिश होती चली जाएंगी। ठीक है, वो ज्यादा से ज्यादा इंग्लिश होंगी तो आप ज्यादा से ज्यादा इंग्लिश की तरफ बायस हो जाएंगे। जब आप इंग्लिश की तरफ बायस हो जाएंगे तो आपको स्पोकन इंग्लिश में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपका बाद में ये एम है कि मुझे इंग्लिश बोलना है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। जस्ट आप कुछ नहीं, आप फाइव टू सेवन मिनट्स इस चैनल को दीजिए और आप ईयरफोन लगा के सात मिनट बैठ जाइए, देखिए भी नहीं, बैठ जाइए, सिर्फ सुन लीजिए। बोर्ड का यहाँ पे कोई मतलब नहीं है फ्रेंड्स, मतलब है तो इन वर्ड्स का, इन वर्ड्स को कैसे यूज करना है, इनकी मीनिंग क्या है, इससे मतलब है, और कैसे यूज करना है मैं आपको हर वीडियो में बता रहा हूँ। चलिए आज का वीडियो देखते हैं, आज का लेसन देखते हैं, आज के कौन से तीन वोकैब हैं। First is G A S P gasp. मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा the pronunciation of G A S P is gasp, not gasp. कई लोग इसे गैस्प कहते हैं, नहीं, गास्प। गास्प यानी दौड़ने के बाद जो हाफते हैं, या स्टेयर्स से ऊपर आने के बाद हाफते हैं, या कुछ बहुत काम करने के बाद जो हम हाफते हैं ना, that is gasp. हम क्या करते हैं, गास्प करते हैं, हम हाफते हैं। Anil why are you gasping, Anil why are you gasping, Anil तुम गास्प क्यों कर रहे हो? आपको इंग्लिश नहीं बोलना कोई दिक्कत नहीं, आप एग्जाम्पल पे मत जाइए। आप क्या बोलिए, अनिल आप गास्प क्यों कर रहे हो, अनिल आप गास्प क्यों कर रहे हो, आप हाफ क्यों रहे हो, तो कैसे बोलेंगे गास्प। गास्प यानी हाफना। फिर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, अगर आप इसे गैस्प बोलते हैं तो नहीं, इसके सही प्रोनाउंसिएशन है gasp. The right pronunciation of G A S P is Gasp. चलिए आज के सेकंड वर्ड पर चलते हैं, that is desolate. इसकी भी प्रोनाउंसिएशन आप देख लीजिए, D E S O L A T E, desolate, not desolate, not desolate, desolate, desolate. O को खा जाइए, डेसलेट, डेसलेट, डेसलेट यानी सुनसान जगह। अब आप याद करिए जिस भी सिटी में रहते हैं आप, वहां पे कोई ना कोई सुनसान जगह होगी, उसको सुनसान जगह की मत बोलिए, अब क्या बोलेंगे आप उसको, डेसलेट। सुनसान जगह बोलना बंद कर दीजिए, आप उसे बोलिए desolate. There are many desolates here in this city, there are many desolate here in the city. यहाँ पे बहुत सारी डेसलेट्स हैं, कहाँ? यहाँ पर, here in this city, इस शहर में बहुत सारी डेसलेट्स हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ जो इस सिटी में डेसलेट्स हैं, सबसे बुरी वो डेसलेट है जो उस नगर में है, जो उस स्क्वायर के उस तरफ है। उस डेसलेट्स डेसलेट में रात को नहीं जाना चाहिए। वैसे तो बहुत डेसलेट्स है यहाँ पर, बट उस डेसलेट में नाइट में हमें नहीं जाना चाहिए। फ्रेंड्स, ऐसे ही आप अपनी लाइंस में, अपने सेंटेंसेस में, अपने कम्युनिकेशन में एक एक वर्ड एक एक वर्ड करके इंग्लिश का लेकर आइए और देखिए आप छह महीने के बाद कहाँ पहुंचते हैं। आज का थर्ड वर्ड है मैमट। जैसा कि मैंने बोला छह महीने के बाद आप कहाँ पहुंचते हैं, तो इसके लिए आपको ये चैनल सब्सक्राइब करना होगा, डेली तीन वोकैब सीखने होंगे। मैमट का मीन्स होता है कुछ बहुत बड़ा, कोई बहुत विशाल, बहुत बड़ी चीज। मैमट एक एनिमल को भी बोला जाता है, I think बहुत बड़ा हाथी होता है कोई, उसको भी मैमट बोलते हैं। एक बहुत बड़े एनिमल को मैमट बोलते हैं, जिसके लिए मैं अभी श्योर नहीं हूँ, बट मैमट बोलते हैं एक बहुत बड़े एनिमल को। I think हाथी ही होता है वो, जो सबसे बड़ा हाथी, उसको मैमट बोलते हैं। बट जो हमारे काम की चीज है वो है कोई चीज बहुत बड़ी हो, ठीक है, कोई चीज बहुत बड़ी हो, विशाल हो। It is really a mammoth resort. ये सच में बहुत बड़ा रिजॉर्ट है यार, ये बहुत बड़ा रिजॉर्ट है। It is really a mammoth resort. Mammoth, M A double M O T, mammoth. H का हल्का सा प्रोनाउंसिएशन आएगा, ज्यादा प्रोनाउंस इसको नहीं करना है। इसका प्रोनाउंस क्या होगा, मैमट। फ्रेंड्स, आज की तीन वोकैब थी गास्प यानी हाफना, डेसलेट यानी सुनसान जगह, मैमट यानी बहुत बड़ा विशाल। अगर आप किसी डेसलेट में जाते हो, अगर आप किसी सुनसान जगह पे जाते हो तो आप गास्प करोगे, ठीक है। अगर आप किसी सुनसान जगह पे जाते हो तो आप हाफोगे। अगर आप किसी डेसलेट पे जाते हो तो आप गास्प करोगे, और अगर आप गास्प किए तो वहां पर कुछ भी नहीं होगा, आप प्रोटेक्टिव रहोगे, वहां पर कुछ भी नहीं होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, आज की तीन वोकैब थी। अब हम कल मिलेंगे नई तीन वोकैब के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय। हाँ, तब तक के लिए बाय बाय, बट ये मत भूलना कि आपको ये तीन वोकैब को कनेक्ट करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, इन तीन वोकैब को कनेक्ट करना है। गास्प यानी हाफना, डेसलेट यानी सुनसान जगह, मैमट यानी बहुत बड़ा विशाल।
अगर आप किसी डेसोलेट पे जाते हो तो हो सकता है वहां पे आपको मैमट एनिमल दिख जाए या मैमट भूत दिख जाए, जिससे आप Gasp कर सकते हो। मैंने एक और सेंटेंस आपको दे दिया, अब आप इन्हें कनेक्ट करके खुद का सेंटेंस बनाइए। हिंदी में पहले बनाइए, फिर हिंदी में इंग्लिश वर्ड्स को लेकर आइए, ऐसे आपको याद हो जाएगा और आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फ्रेंड्स, अब कल मिलेंगे, कल तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।